सबी विध्यारतियों का एक बार फिर से सक्सेस फ़स्ट यूट्योब चैनल में हार्दिक श्वागत हैं आज हम पढ़ने वाले हैं भारतिय वेग्यानिकों के बारे में सुरू से अंत तक किस प्रकार से उनका जीवन वर्त रहेगा और किस प्रकार से विध्यान में उनका योगदान रहता है सबसे पहले आज हम जिस वेग्यानिक के बारे में पढ़ने वाले हैं उनका नाम है सूस्रूत बिलकुत सामाने सी बात हैं सूसृत वेग्यानिक जो थे वो थे 600 इसापुरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर जानकारी दी यहां पर यूं कह सकते हैं कि सूसरूत का विज्ञान के क्षेतर में क्या योगदान रहता हैं तो यहां से हम उत्तर बताएंगे कि सरो प्रतम सल्य सिकित्चा का प्रिश्क्रत ज्यान देने वाले सूसरूत थे सबसे पहले जो ऑप्रेशन विदिया चलती हैं जो ऑप्रेशन की किरिया आज ऑस्पिटल्स के अंदर चलती हैं इनकी सबसे पहले जो जानकारी दी थी वो दी थी सूसरूत ने इसके बाद हम पढ़ते हैं कि सल्य किरिया में प्रिक्त जितने भी यंत्र रहते हैं आज जो ओप्रेशन कारी किया जाता है ओप्रेशन के दौरान कई प्रिकार की यंत्रों की आवसिता होती तो उस यंत्रों के बारे में भी सबसे पहले जानकारी जिसने दी थी उसका नाम था सूसुरूत इसके आगे की बिंदू में पढ़ते हैं कि इनके द्वारे रचना रचित की गई थी इनके द्वारे जो रचना रचित की गई थी उसका नाम था सूसुरूत सहीता सुसूरुत सहीता में खास बात क्या थी कि इसके अंदर सल्य सिकित्सा की जानकारी थी सल्य सिकित्सा की जानकारी सुसूरुत की द्वारा रचित सुसूरुत सहीता में दी गई थी इसके आगे बात करते हैं हम जो इन्होंने यंत्र बताये थे अगर मैं बाद करूँ इस यंत्रों को साफ करने की, किटानों रहीत करने के लिए, क्योंकि हम जानते हैं कि जब इन उपकरणों को ऌपरेशन के समय या सल्य किरिया के दोर्ण उपयोग में लिया जाता है, तो यह उपकरण नहीं गंदे हो जाते हैं. तो उपकरणों को साफ कैसे किया जाएं तो सामानियत करते क्या है कि उपकरणों को किटाणों को हटाने की विधी उनने बताई कि गरम पानी में डाला जाएं जो गरम पानी रहता उसके अंदर विभीन प्रकार की उपकरणों को अगर डालेंगे तो जो यंत्र रहते हैं, जो उपकर्ण रहते हैं, वो स्वच हो जाएंगे, साप हो जाएंगे, किटानों रहीत हो जाएंगे, जो भी उनके उपर किटानों रहते हैं, वो किटानों नश्ट हो जाएंगे, ये जानकारी भी किस नहीं दी थी, तो यहाँ पे हमारा उत्तर रहे जो पहले वेग्यानिक थे जहां हम इसे कह सकते हैं प्लास्टिक सरजरी का जनक तो प्लास्टिक सरजरी का जनक भी कहा जा सकता है किसको सूसरूत को इसके बाद बात करते हम 101 यंत्रों का ज्यान ये पढ़ चूके हैं हम सूसरूत सहीता अब सूसरूत सहीता उनके द्वारा र जानकारी थी और सल्ले से किसा के दोरान काम में ली जाने वाले उपकरणों के बारे में भी जानकारी थी तो ये तो था हमारा सूसरूत और इसके आगे भी हम कई प्रकार के वेग्यानी को पढ़ेंगे तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद